हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 19 अप्रैल से लेकर 25 अप्रैल तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली Tarot reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विज़िट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, आप उसके अकॉर्डिंग भी देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आए हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को पढ़ते आए हैं, देखते आए हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो लिब्राज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो हमारे पास प्रोफेशनल लाइफ के लिए कार्ड्स हैं the emperor reverse and understanding. Personal life के लिए कार्ड्स हैं five of swords and trust. In general या फिर गाइडेंस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है in the flow and astrology से आप लोगों के लिए है वर्गो साइन। तो लिब्राज देखिए, प्रोफेशनल लाइफ के लिए एम्परर का कार्ड कहीं पावर, पोजीशन, अथॉरिटी की बात करता है, सिस्टमैटिक तरीके से चलने की बात करता है, कुछ रूल्स, कुछ रेगुलेशंस की भी बात करता है, अपने गोल, अपने मकसद को अचीव करने के लिए एक्शन और इनिशिएटिव भी लेने की बात करता है। क्योंकि आप लोगों के लिए इस वीक ये कार्ड रिवर्स है तो इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड कुछ इश्यूज़ भी रह सकते हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि कोई अथॉरिटेटिव पर्सन है, उनसे आपके व्यूज़ नहीं मैच कर रहे, छोटे मोटे इश्यूज़ हो रहे हैं, या हो सकता है कि आप ही कोई पोजीशन चाह रहे हैं, उससे रिलेटेड एफर्ट कर रहे हैं, नहीं मिल रही है, या आपको ऐसा लग सकता है कि भाई आप एक पोजीशन डिज़र्व करते हैं और वही आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, उससे रिलेटेड चीज़ें नहीं हो रही हैं, या जैसे आप चाहते हैं वैसे नहीं हो रही हैं। नहीं तो इन जनरल के लिए भी कुछ लोगों को ऐसा लग सकता है कि भाई जितनी रिस्पेक्ट आप डिज़र्व करते हैं उतनी आपको नहीं मिल रही है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफ़र कर सकता है। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप बहुत सिस्टमैटिक तरीके से चलना चाह रहे हैं, आप अपने ही प्रोफेशनल लाइफ से रिलेटेड, या हो सकता है कोई भी आपकी लाइफ का एरिया है जिसमें कुछ रूल्स, कुछ रेगुलेशंस बनाना चाह रहे हैं, डिसिप्लिन तरीके से चलना चाह रहे हैं और नहीं कर पा रहे हैं। और देखिए यहाँ पे गाइडेंस के लिए इन the flow का कार्ड कह रहा है कि आप इन्हीं सब चीज़ों को लेके बहुत ज़्यादा रिजिड ना हों, जैसे चीज़ें आ रही हैं वैसे ही उनको लेते जाएं, गोइंग विद the flow वाली एनर्जीज़ में रहें, स्पेशली इस वीक। देखिए मैं आपको एक एग्जांपल दे के बताती हूँ।
अगर आप स्टूडेंट हैं और आपको ऐसे लग रहा है कि बहुत टाइम से आपकी पढ़ाई नहीं हो रही है और आप थोड़ा सा सिस्टमैटिक तरीके से पढ़ना चाह रहे हैं, कुछ रूल्स बनाना चाह रहे हैं और आपने रूल बनाया कि भाई कल से आप चार घंटे तो पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे, या फिर आप वेट रिड्यूस करना चाह रहे हैं और आपको ऐसे लग रहा है भाई कल से एक घंटा तो मुझे वॉक करनी करनी है और फ़र्ज़ करते हैं कि आप ऐसा नहीं कर पाए, आप चार घंटे की जगह सिर्फ एक या दो घंटे पढ़ पाए और एक घंटा वॉक की बजाय आपने सिर्फ आधा घंटा या पंद्रह बीस मिनट वॉक करी और इस चीज़ को लेके अगर आप परेशान हो रहे हैं तो मैं आपको यही कहूँगी कि बहुत ज़्यादा अपने लिए हार्ड ना हों। देखिए यहाँ पे आप क्या सोचते हैं यही डिटर्मिन करेगा कि आप परेशान रहेंगे या आप ठीक फील करेंगे। अगर आप ये सोचें कि भाई अभी-अभी तो आपने शुरू किया है तो थोड़ा तो टाइम लगेगा एक फ़्लो बनने में, और कोई बात नहीं अगर आपने फोर आवर्स नहीं स्टडी करा, कम से कम आपने एक आवर तो करा, कहीं आपने शुरू तो किया और ऐसे ही आपने पंद्रह बीस मिनट या आधा घंटा वॉक तो करी, तो आप बेटर फील करेंगे। तो अगेन मैं कहूँगी यहाँ पे इन द फ्लो का कार्ड कह रहा है कि आप बहुत ज़्यादा रिजिड या फिक्सेटेड किसी भी चीज़ को लेके ना हों। और देखिए एम्परर के ऊपर अंडरस्टैंडिंग का भी कार्ड है और ये कार्ड मुझे कह रहा है कि कोई चीज़ अपनी प्रोफेशनल लाइफ से रिलेटेड आप अचीव करना चाह रहे हैं लेकिन आप ज़्यादा सोच रहे हैं या फिर you know आप किसी लेवल पे अपने आप को होल्ड बैक कर रहे हैं। और देखिए अंडरस्टैंडिंग के साथ ट्रस्ट का कार्ड कह रहा है कि आप कंप्लीट ट्रस्ट यूनिवर्स पे करें, जिस गॉड को आप मानते हैं उन पे करें, खुद पे करें, सिचुएशन पे करें और आगे बढ़ें, इनिशिएटिव्स लें और एक्शन लें। एंड पर्सनल लाइफ के लिए यहाँ पे फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहीं अनफेयर एनर्जीज़ की बात करता है और ये कार्ड कहता है कि सिचुएशन कुछ लोगों के लिए ऐसी हो सकती है, कुछ लोगों के लिए लोग हो सकते हैं जो कहीं you know जिस तरीके से आप चाहते हैं उस तरीके से आपके साथ नहीं बिहेव कर रहे हैं, कहीं बहुत ज़्यादा अगेन मैं कहूँगी कि चीज़ों को लेके अनफेयर हो रहे हैं, जिसकी वजह से आप थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं। हो सकता है आप रॉन्ग चॉइसेस इस वीक करें अपनी पर्सनल लाइफ में या रॉन्ग डिसीजंस लें, तो इस चीज़ का आप ज़रूर ख्याल रखें। और जो भी लोग आपकी लाइफ में हैं जिनके बारे में आपको लगता है कि इतने ट्रस्टवर्दी नहीं हैं या किसी लेवल पे आपको पता है कि भाई उनकी इंटेंशंस, उनके मोटिव्स ठीक नहीं हैं, तो उनको स्पेशली इस वीक आप ज़रूर अवॉइड करें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए वर्गो साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से ग्रीन कलर आप लोगों के लिए लकी रह सकता है एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए रहेगा वेडनेसडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।